नमस्कार, आपके साथ मैं Reena Jha Baliyan. कोविड 19 की वजह से लॉकडाउन का दौर चल रहा है, जिसकी वजह से शिक्षण संस्थान बंद है, स्कूल कॉलेजेस नहीं खुले हैं। अब अभिभावकों को इंतजार है, छात्रों को इंतजार है कि स्कूल कॉलेजेस कब से खोले जाएँगे। इसे लेकर एचआरडी मिनिस्टर की तरफ से भी राज्य सरकारों को कहा गया है कि आप जानकारी दें कि आपके राज्य में हालात किस तरह के हैं और कब स्कूल कॉलेजेस जो हैं वो खुल सकते हैं। इसे लेकर राज्य सरकारें भी काम कर रही है अपने स्तर से और अपने राज्य का हाल देखते हुए डिसीजन भी राज्य सरकारों की तरफ से लिए जा रहे हैं कि उनके राज्य के अंदर कोरोना का क्या हाल है और क्या सिचुएशन है, कितना चुनौतीपूर्ण हो सकता है ऐसे सिचुएशन में स्कूल कॉलेजेस को खोलना और ऐसे में किस तरह से टीचर्स स्कूल आ सकते हैं, बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो ऐसे में अलग-अलग राज्य सरकारों की तरफ से फैसला जो है वो लिया जा रहा है, कोशिश की जा रही है कि कितनी जल्दी स्कूल जो है वो खोला जा सके। लेकिन इसी बीच एक महत्वपूर्ण जानकारी जो कि झारखंड से सामने आ रही है, जहां झारखंड में स्कूल खोलने को लेकर एक प्लान तैयार किया गया है। ये प्लान आपको भी समझने की जरूरत है और आप भी देखिए कि किस तरीके का ये प्लान है और किस तरीके के नियम इसके लिए लागू किए गए हैं। दरअसल झारखंड में जो फैसला किया गया है स्कूल को खोलने के लिए, उसमें यह है कि टीचर को पहले टेस्ट देना होगा, टेस्ट को पास करना होगा और 80% अंकों के साथ टेस्ट को पास करना होगा। और अगर आप टेस्ट को पास नहीं करते हैं तो आपको फिर से प्रशिक्षण लेना होगा। इस टेस्ट के लिए आपको ट्रेनिंग बाकायदा दी जाएगी और अगर आप टेस्ट को पास नहीं कर करते हैं 80% अंकों के साथ तो फिर से आपको ट्रेनिंग पर वापस जाना होगा। आप अगर टेस्ट को पास कर लेते हैं तो उसके आधार पर स्कूल को खोला जाएगा। अब ऐसे में आपके लिए ये समझना जरूरी है कि ये प्रशिक्षण किस तरीके का होने वाला है, ट्रेनिंग किस तरीके की होने वाली है और कब से शुरू होने जा रही है। दरअसल जो प्रशिक्षण होगा, जो ट्रेनिंग होगी, वो कोविड 19 को लेकर ये ट्रेनिंग होने वाली है और इस ट्रेनिंग के लिए आपके पास स्मार्टफोन होना जरूरी है। स्मार्टफोन में आपके पास ऐप होना भी जरूरी है, जिसके लिए कहा गया है। ये ऐप है स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे। इस ऐप को आपको डाउनलोड करना है और इस पर आपको रजिस्टर करवाना होगा। प्रशिक्षण के तत्काल बाद भी अगर कोई शिक्षक चाहे तो ऑनलाइन परीक्षा दे सकते हैं और इस परीक्षा में जैसा कि मैंने आपको कहा कि 80% अंक जो है वो जरूरी है, जिसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा और उसके आधार पर ही स्कूल खोलने की इजाजत जो है वो दी जाएगी। अब ऐसे में आप ये समझिए कि जो प्रशिक्षण की बात कही जा रही है वो किस तरीके का प्रशिक्षण होगा, यानी कि किस तरीके की वो ट्रेनिंग होगी और क्यों जरूरी है और ये कार्यक्रम किस तरीके का होने वाला है। दरअसल सभी शिक्षकों का पंजीयन अनिवार्य है। राज्य के एक दशमलव एक छह लाख शिक्षकों को कोरोना से बचाव का प्रशिक्षण जो है वो दिया जाएगा। झारखंड शिक्षा परियोजना और यूनिसेफ द्वारा संचालित ये प्रशिक्षण कार्यक्रम है। स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे ऐप पर ऑनलाइन ट्रेनिंग की पूरी जानकारी जो है वो दी जाएगी।
अभी प्रशिक्षण कार्यक्रम कैसा है ये भी आप समझ लीजिए कि ये ट्रेनिंग कैसी है, इसमें क्या कुछ खास रहने वाला है, कोविड 19 क्या है, ये कैसे फैलता है और इससे कैसे बचा जा सकता है, स्कूल खुलने पर उसका संचालन आप कैसे करेंगे। यानी कि इस प्रशिक्षण में, इस ट्रेनिंग में टीचर्स को ये बताया जाएगा कि अगर स्कूल खुलता है तो टीचर्स को ये समझना और उनके जानकारी में ये बात होना जरूरी है कि कोविड 19 के बारे में उनकी, उनके पास पूरी जानकारी हो। और साथ ही साथ आपके पास ये जानकारी भी होनी चाहिए कि आप जब स्कूल खोल रहे हैं, आप स्कूल में पढ़ाने जा रहे हैं, तो आप किस तरीके से ऐसी स्थिति में स्कूल को चलाएंगे। बच्चों को हाथ धुलवाने, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने के बारे में भी इसमें बताया जाएगा कि जब अगर ऐसी सिचुएशन में, ऐसी स्थिति में स्कूल खोले जाते हैं और बच्चे आते हैं तो उन्हें हाथ धोने जैसी जानकारी या फिर एक उचित दूरी बनाने जैसी जानकारी आपको बच्चों को देना जरूरी है। और साथ ही साथ किसी बच्चे में कोविड 19 के अगर लक्षण पाए जाते हैं तो शिक्षक उस समय क्या करे और इसकी जानकारी आपको कहाँ देनी है। देखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रेनिंग होने वाली है क्योंकि कोविड 19 के शुरू होने के बाद से ही स्कूल कॉलेजेस बंद है। इससे पहले ना तो बच्चों को जानकारी थी कि कोविड 19 यानी कि कोरोना वायरस क्या है, ना टीचर्स को इसकी जानकारी थी। और अगर ऐसे इसी बीच में अगर स्कूल कॉलेजेस खोले जाते हैं या फिर ख़ास तौर पर स्कूल की अगर हम बात करें जहां पर छोटे नौनिहाल आते हैं पढ़ने के लिए, जिनके अभिभावकों को चिंता रहती है कि उनका बच्चा कैसा होगा स्कूल में, और, और ऐसी चिंता को दूर करने के लिए ही ये फैसला लिया गया है कि अगर कोई अभिभावक अपने बच्चों को स्कूल खोलने के बाद भेजता है शिक्षा ग्रहण करने के लिए तो अभिभावक चिंतित ना हो, वो इतना विश्वास करें कि जिस स्कूल में भेज रहे हैं बच्चों को वहाँ पर टीचर्स पूरे ट्रेंड हैं, उन्हें पूरी ट्रेनिंग मिली हुई है। कोविड 19 के दौरान, इस महामारी के दौरान बच्चों को सही तरह से जानकारी देने की और शिक्षा ग्रहण करवाने की। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए। अगर आप झारखंड में रहते हैं, अगर आपको भी चिंता है बच्चों की शिक्षा को लेकर, या फिर अगर आप एक टीचर हैं तो आपके लिए ये जानकारी बेहद महत्वपूर्ण है जिसे आप अपने पास रखिए जरूर। 16 तारीख से 16 जून से ये ट्रेनिंग शुरू होने जा रही है और जैसा कि सिलसिलेवार तरीके से मैंने आपको जानकारी दी है इसके बारे में कि ट्रेनिंग कैसी रहने वाली है, किस पर आधारित रहने वाली है, क्या कुछ आपको इसमें सिखाया जाएगा, आपको किस ऐप का इस्तेमाल करना है, किस फोन का इस्तेमाल करना है, तमाम ये पूरी जानकारी मैंने आपको दी है।
आप ये जानकारी अपने पास रखिए। 16 जून से ट्रेनिंग ज़रूर लीजिए और कोशिश कीजिए कि बहुत अच्छे से आप जो टेस्ट दें उसमें 80 फ़ीसदी मार्क्स आपको लाना ज़रूरी है। अगर आप 80 फ़ीसदी मार्क्स से पास नहीं हो पाते हैं तो आपको ट्रेनिंग पर वापस जाना होगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके राज्य के स्कूल जल्द से जल्द खुले तो आप प्रशिक्षण ज़रूर लें और टेस्ट में पास ज़रूर हों। फ़िलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, लेकिन और भी कुछ अपडेट्स होंगे तो मैं आप तक ज़रूर पहुंचाऊँगी। आपके क्वेरीज भी आप अपने रख सकते हैं, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।